Finance Ke Funde आज का एजेंडा, आज का उद्देश्य है कि आपको हम बताएं कैसे बचत को महाबचत में बनाना है, तब्दील करना है। और इस हेतु हमारे साथ जुड़े हैं दो बहुत ही विशेष मेहमान। स्वागत कीजिए सीए श्री चंद्रजोत सिंह नंदा साहब का, आईसीएआई के सेंट्रल काउंसिल मेंबर भी है।
नमस्कार,
बहुत स्वागत है नंदा जी आपका।
शुक्रिया।
साथ ही हमारे साथ दूसरे गेस्ट आज मौजूद हैं सीए श्री शुभम गोयल जी, आप भी चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं। आपसे भी आज बहुत सारी चर्चाएं करेंगे और जानेंगे कैसे बचत को महाबचत में तब्दील करें।
नमस्कार, नमस्कार,
स्वागत है।
धन्यवाद।
जी, तो चर्चा शुरू करते हैं। सर, सबसे पहले आपसे पूछना चाहेंगे, क्योंकि हमारा विषय है बचत, तो सर सबसे पहले एक आम इंसान की भाषा में अगर हम सीखना बत, सीखना चाहें, बचत क्या होती है और ये कितनी ज़रूरी है?
बिल्कुल मैडम। जी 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 बिल्कुल मैडम। अंग्रेजी में एक बड़ी उम्दा मिसल है, penny saved is penny earned. आप जो भी बचत करते हैं आखिरकार आपको उस रास्ते पे ले जाती है कि आपका भविष्य सुदृढ़ हो जाता है।
जी।
आज के ज़माने में आपके खर्चे बहुत हैं, बुढ़ापा है, बीमारियां हैं, बच्चों की पढ़ाई लिखाई, उनकी शादी है, तो शुरू से अगर सेविंग की आदत पड़ जाए, चाहे वो छोटी छोटी अमाउंट हो। और मैं आपको बताना चाहता हूं कि इतने विकल्प आज इंडियन बैंकिंग सिस्टम में हैं, पोस्ट ऑफिस में हैं, कि आपकी बचत इतनी फोर्टिफाई कर जाती है कि थोड़ी सी अमाउंट आपको एक समय में सब्सटैंशियल बनकर, एक बड़ी उम्दा रकम बनकर आपकी मदद करती है।
जी।
तो सेविंग आदमी के अंदर एक हैबिट होना चाहिए, एक आदत के तौर पे आपको सेव करना चाहिए, एक परसेंटेज बनाना चाहिए कि उम्र की शुरुआत में जब आप करियर शुरू करते हैं कितने पैसे बचाना चाहते हैं और अल्टीमेटली उसका कैसे इस्तेमाल करना चाहते हैं, ये आपकी एक सोच में मुनस्सर हो।
जी।
शुभम जी, बचत के लिए डिपॉजिट्स की अगर बात करें तो कौन-कौन से मोटे-मोटे इंस्ट्रूमेंट्स हैं एक व्यक्ति के पास, बैंक के माध्यम से या बैंक के अतिरिक्त किसी माध्यम से?
मयंक जी, अगर हम जनरली कहें तो हमारे पास इंस्ट्रूमेंट होंगे सबसे पहले सेविंग अकाउंट, फिर एफडी करा सकते हैं, आरडी करा सकते हैं। इसके अलावा कुछ स्कीम्स हैं जैसे सीनियर सिटीजन अपनी सीनियर सिटीजन स्कीम के अंदर डिपॉजिट करा सकते हैं। अगर किसी का कोई गर्ल चाइल्ड है तो उसके लिए वो सुकन्या समृद्धि स्कीम के अंदर भी इन्वेस्ट कर सकता है।
जी। जी।
तो ऐसे कई सारे पोस्ट ऑफिस के अंदर आपको एनएससी मिलेगा, केवीपी मिलेगा, वहाँ पे भी अलग-अलग डिपॉजिट्स होते हैं, तो आप इन स्कीम के अंदर अपना पैसा जमा कर सकते हैं।
जी, मतलब कुल मिला के डिपॉजिट्स बहुत सारे हैं। एफडी की बात करें, सेविंग्स की बात करें, आरडी की बात करें, केवीपी की बात करें, एनएससी की बात करें।
जी।
अगर आपके मन में भी कोई प्रश्न है दर्शकों, तो आप भी सीधे फ़ोन कॉल के माध्यम से हमारे एक्सपर्ट्स से प्रश्न पूछ सकते हैं। हमारा फ़ोन नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है, zero double one S T D code Delhi का ज़रूर लगाइएगा। नंबर है two three zero nine seven five three two.
जी, तो आपसे जानना चाहेंगे, जैसा कि शुभम जी ने बताया कि सेविंग्स के बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं, हम आरडी अकाउंट ओपन कर सकते हैं, एफडी है, तो एफडी का जिक्र हुआ है सर, तो आपसे जानना चाहेंगे कि एफडी क्या होती है और कहाँ हम इसको खुलवा सकते हैं?
जी मैडम। जी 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 बिल्कुल मैडम। मैडम देखिए, सेविंग एक स्ट्रेटजी है।
जी।
आपके पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। एक सही ऑप्शन के ऊपर बैंक कर कर आप बेहतरीन इंटरेस्ट का रेट कमा सकती हैं।
फिक्स डिपॉजिट। अब फिक्स डिपॉजिट एक है कि आपने कुछ समय के लिए पैसे को फिक्स डिपॉजिट में जमा कर दिया,
जी।
जी।
वो एक साल का हो सकता है, छह महीने का हो सकता है और बढ़ते हुए दो चार पांच साल हो सकता है। जितना ज्यादा बैंक के पास रखते हैं पैसे को, इंटरेस्ट आपको उतना एक्सपोनेंशियली हाई मिलता है।
हम्म। जी, तो सर क्या हम एफडी सिर्फ बैंक में ही खुलवा सकते हैं?
जी।
नहीं मैडम, आप बैंक में खुला सकते हैं, पोस्ट ऑफिस में खुला सकते हैं।
जी।
और मैं आपको थोड़ा सा ऑप्शन और बताता हूँ जिसको स्वीपिंग अकाउंट्स कहते हैं।
जी।
जी।
आपका अगर सेविंग बैंक में पैसे हैं तो आप बैंक को कह सकते हो कि जितनी देर आपका पैसा यूज नहीं हो रहा
हम्म।
हम्म हम्म।
उसको वो एफडी बना दे, ताकि आपका इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ोतरी से मिले।
और इंटरेस्ट रेट किस ड्यूरेशन का इस पर अप्लाई होगा नंदा जी?
जो जितने समय के लिए रहेगा, नॉर्मली ये छोटे समय के लिए होता है, तीन महीने छह महीने तक आपका जो भी पैसा बैंक के पास अनइंटरप्टेड पड़ा है
हम्म हम्म। जी।
हम्म।
जिसका आप इस्तेमाल नहीं कर पा रहे, उस
हम्म।
हम्म हम्म।
पर आपको बेहतरीन इंटरेस्ट मिलता है
जी।
हम्म।
और वो इंटरेस्ट कई बार दो तीन गुना ज्यादा हो जाता है जो सेविंग बैंक में आपको मिलता है।
जी सर,
हम्म हम्म।
इसमें जी मैडम बोलिए।
जी सर, हर आम इंसान के मन में यह सवाल होता है कि उसका पैसा बेशक बढ़े ना, लेकिन कम से कम सेफ तो रहे।
जी।
तो सर कहाँ ज़्यादा पैसा सेफ है, बैंक में एफडी या पोस्ट ऑफिस में एफडी?
देखिए मैडम, दोनों में सेफ है।
जी।
पांच लाख रुपए तक का तो गवर्नमेंट आपको इंडेमनीफाई करती है अगर कुछ बैंक में प्रॉब्लम हो जाए,
जी।
जी।
लेकिन हिंदुस्तान में आज तक जो भी परेशानी आई बैंकिंग सेक्टर में, किसी भी इन्वेस्टर को नुकसान नहीं होने दिया गया।
जी।
तो आप बैंक या पोस्ट ऑफिस कहीं खोल सकते हैं, लेकिन एक बात आपको समझना पड़ेगा, थोड़ी अपनी रिसर्च करनी पड़ेगी।
जी।
एक उर्दू में बहुत उम्दा शेर है कि अगर खैरात में मिलती कामयाबी तो हर शख्स कामयाब होता, फिर कदर ना होती किसी हुनर की और ना ही कोई लाजवाब होता।
जी। जी। बहुत बढ़िया।
क्या बात है।
अगर आप बेहतरीन तरीके से इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो थोड़ा समय निकालिए, अपने गोल्स को जोड़िए कि आप क्या चाहते हैं लॉन्ग टर्म में,
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
जी।
और अगर उस हिसाब से आप इन्वेस्ट करते हैं
हम्म।
हम्म।
तो इंशाल्लाह बड़ा बेहतरीन आपके रिटर्न है, कुछ सोचने वाली बात नहीं है, सब बढ़िया,
हम्म, तो टारगेट सेट करना बहुत ज़रूरी है।
जी जी।
बहुत जरूरी है।
टारगेट को सेट करते हुए अपनी बचत को हम इन्वेस्टमेंट में तब्दील कर सकते हैं।
जी।
जी जी जी।
एफडी की बात की नंदा जी आपने, शुभम जी आपसे जानना चाहेंगे, अगर एफडी कराई है तो क्या एफडी के अगेंस्ट कोई लोन की सुविधा या ओवरड्राफ्ट की सुविधा अ, क्या बैंक्स में प्राप्त हो सकती है?
जी मयंक जी, ये बहुत अच्छा सवाल है। एक्चुअल में क्या होता है कि लोग अपनी एफडी करा लेते हैं पाँच लाख रुपए, दस लाख रुपए, और जब उन्हें ज़रूरत पड़ती है तो उन्हें वो एफडी तोड़वानी पड़ती है, भले उन्हें एक लाख रुपए की ज़रूरत हो चाहे दो लाख रुपए की ज़रूरत हो।
जी। हम्म। और वो एक झटके में सारा पैसा ज़ीरो हो जाता है जो भी आपकी सेविंग है।
तो हाँ, ज़ीरो तो नहीं कहेंगे, जैसे पाँच लाख की एफडी है और उस पर मिल रहा है छः परसेंट।
नहीं, अगर हमने उसको खर्च कर दिया, अगर खर्च कर दिया या किसी यूज़ में ले आए, तो जो इतने समय की जमा पूंजी है जिसको कमाने में काफ़ी समय लगा, वो एक झटके में।
जी जी जी, एक झटके में ख़त्म हो जाती है।
हम्म हम्म।
तो बैंक ऑप्शन देते हैं कि आपने जो एफडी करा रखी है, एग्जाम्पल के लिए छः परसेंट पे आपने एफडी करा रखी है, तो उसके एवज में आप एक ओडी लिमिट बनवा सकते हैं जिसमें बैंक एफडी से एक परसेंट के करीब एक्स्ट्रा अमाउंट चार्ज करते हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। जी।
तो आप उस ओडी से जब भी आपको चाहे पैसे निकाल सकते हैं और ब्याज भी सिर्फ उतना ही देना पड़ेगा जितने टेन्योर के लिए आपने और जितने अमाउंट के लिए जितना अमाउंट आपने यूटिलाइज़ किया है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी, और ये ओवरड्राफ्ट कितने अमाउंट का मिल जाता है? जितने की एफडी है उतने का या उससे कम या कुछ परसेंट है इसके लिए?
ये बैंक टू बैंक पॉलिसी पे डिपेंड करता है।
जी।
कुछ बैंक 80 परसेंट तक दे देते हैं, सपोज 10 लाख की एफडी है तो 8 लाख का ओडी दे देते हैं, कुछ बैंक 9 लाख तक भी ओडी दे देते हैं।
हम्म हम्म। जी, और इसमें अगर हमने एफडी के अगेंस्ट ओडी अवेल किया है तो क्या एफडी बैंक के पास लीन में रहेगी, बैंक के कब्जे में रहेगी या?
जी, जब तक आपका ओडी ख़त्म नहीं हो जाएगा, ओडी अकाउंट क्लोज नहीं होगा, जब तक वो लीन मार्क रहेगी एफडी, आप तभी पैसा निकाल पाएंगे जब आप बैंक का जो ओवरड्राफ्ट लिमिट आपने ले रखी है उसे आप पूरा पे ऑफ कर दें और वो क्लोज हो जाए, तब वो लीन हट जाएगा एफडी का और तब आप आपकी वो नॉर्मल एफडी हो जाएगी।
जी। जी। ओके। जी। हम्म। हम्म। कुल मिला के एक अच्छा ऑप्शन है कि आपका जो डिपॉजिट है वो आपको आपकी फाइनेंशियल नीड्स में भी मदद कर रहा है,
जी।
बिल्कुल।
आपकी जमा पूंजी स्थायी रहेगी।
हम्म, जी सर, आपने अभी जिक्र किया कि सेफ्टी लिमिट की अगर हम बात करें तो पाँच लाख हर बैंक हमें देता है।
जी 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 जी।
सर सवाल यही है कि पाँच लाख जो हमारे पास सेफ्टी लिमिट है, क्या वो प्रति बैंक है?
प्रति अकाउंट है वो आपका। अगर आपके चार अकाउंट है तो चार अकाउंट्स के लिए है।
जी।
ओके।
और ये वैसे सब इक्विटेबल गवर्नमेंट की तरफ से इक्विटेबल गारंटी में आता है, गवर्नमेंट सॉवरेन गारंटी में आता है।
हम्म।
ये तो सिर्फ एक उनकी प्रपोजिशन है, अदरवाइज गवर्नमेंट पूरा इस बात का ख्याल रखती है।
हम्म हम्म।
मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, लेकिन आपने दो तीन बैंकों में देखी कि प्रॉब्लम हुई तो अल्टीमेटली कोई दूसरा बैंक उसको टेक ओवर कर लेता है ताकि डिपॉजिटर्स को नुकसान ना हो।
जी। हम्म। हम्म हम्म।
कहीं पर बहुत ब्लेटेंट अगर छोटा कोई कोऑपरेटिव बैंक है वहां पर अगर कोई परेशानी हो तो अलग बात है। अगर एक नेशनलाइज्ड बैंक है, अगर बैंक जो रिजर्व बैंक है सारी प्रोसीजर्स को फॉलो करता है
हम्म हम्म। जी।
जी।
तो ऐसी कोई परेशानी आती नहीं है।
जी।
जी।
और वही ऑप्शन है, उसके सिवा ऑप्शन भी नहीं है।
हम्म।
आप घर में पैसे रख नहीं सकते, बैंक में रखेंगे, चाहे इन्फ्लेशन रेट को मैच करे ना करे, थोड़ा बहुत तो आपको ब्याज उस पर आता रहता है।
जी।
बस अगर प्लानिंग करके चले तो ब्याज को बेहतर कर सकते हैं और एब्सोल्यूट टर्म्स में वो कई गुना बढ़ जाता है।
जी। जी।
तो थोड़ी सी प्लानिंग इसमें दरकार है।
जी। जी, बैंक में रखे पैसा चाहे पोस्ट ऑफिस में रखे, पोस्ट ऑफिस में भी काफ़ी सेफ है आपका पैसा।
जी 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 हाँ
पोस्ट ऑफिस की बात कर रहे हैं शुभम जी, केवीपी और एनएससी के बारे में थोड़ा सा दर्शकों को बता दीजिए कि कैसे इसमें इन्वेस्टमेंट का क्राइटेरिया तय होता है और क्या आपके प्रॉस्पेक्ट्स होते हैं।
देखिए, पोस्ट ऑफिस के अंदर दो स्कीम्स हैं, एक तो केवीपी जिसे किसान विकास पत्र कहा जाता है और एक एनएससी जो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट है।
जी। हम्म हम्म।
केवीपी की बेसिक अगर हम ज़रूरत समझें, मतलब सरकार ये लाई थी कि केवीपी में पैसा डबल हो जाता है, ठीक है। वो नॉर्मली आज की डेट में लगभग 115 महीने के अंदर पैसा डबल होता है, जिसे हम ये आम भाषा में कह सकते हैं कि आज आ, आज के सिनेरियो को देख के केवीपी के अंदर अगर आप आज पैसा लगाते हैं तो अगले आने वाले 9 से 10 साल के अंदर वो आपको दोगुना पैसा मिल जाएगा।
हम्म।
और एनएससी में ये बेनिफिट होता है कि एनएससी के अंदर एटीसी एक इनकम टैक्स में धारा है, उसके अंदर आपको डिडक्शन मिल जाती है।
हम्म।
वो जो डेढ़ लाख की डिडक्शन होती है एटीसी के अंदर आपको एनएससी की डिडक्शन मिल जाएगी और एनएससी पे जो आपको इंटरेस्ट मिलेगा वो भी पूरा एग्जेम्प्ट होगा।
जी।
लेकिन जो आखिरी साल मतलब पाँच साल का एनएससी होता है, जो पाँचवें साल आपको एनएससी पे ब्याज मिलता है वो टैक्सेबल होता है।
जी सर, आपसे जानना चाहेंगे कि केवीपी अकाउंट अगर इंडिविजुअल की बात करें तो वो तो हम खोल ही सकते हैं, लेकिन क्या जॉइंट नेम से अगर कोई खोलना चाहता है, दो तीन जने मिलकर खोलना चाहते हैं, तो क्या वो भी प्रोविज़न फैसिलिटी अवेलेबल है?
हाँ, केवीपी जो है ना एक सर्टिफिकेट है, ना कि अकाउंट।
हम्म।
तो केवीपी हम जॉइंटली भी आ, मतलब इन्वेस्ट कर सकते हैं।
जी। कुल मिला के खुद का खोलिए या जॉइंट नेम से खोलिए, आपका पैसा सेफ रहेगा, रिटर्न मिलेगा, बचत आपकी महाबचत में तब्दील होगी। आप दोनों ही दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने हमारे साथ समय ज़ाहिर किया और इतनी जागरूकता भरी जानकारी प्रेषित की।
शुक्रिया, बहुत अच्छा लगा ये।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।